Hi dear students, this is Mahendra Pandey. Dear students, next class में, कहने का मतलब फर्स्ट डे की क्लास में मैं आप लोगों को हिस्ट्री ऑफ Tally, मेरा जो टॉपिक था history of Tally, Tally versions, debit and credit and accounting system, ये मैं आप लोगों को अपनी पहले दिन की क्लास में पढ़ा चुका हूं। आज मेरी सेकेंड डे क्लास है, दूसरे दिन की क्लास है आज हमारी। और स्टूडेंट, क्लास चीज मैं बताना चाहूंगा आप लोगों को कि क्लास में यदि कोई भी प्रॉब्लम आपको हो रही है, यदि कोई भी ऐसा पॉइंट है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप उसको कमेंट में लिख करके जरूर बताएं, जिससे मैं उसे नेक्स्ट डे की क्लास में सॉल्व कर पाऊं। सो स्टूडेंट्स, एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आपको यदि कोई भी प्रॉब्लम होती है, जैसे आप अपने टीचर्स के साथ अपने क्लासरूम में शेयर कर सकते हैं, वैसे आप कमेंट के थ्रू हमें आप बता सकते हैं। आपकी उस प्रॉब्लम को मैं नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करने का पूरा प्रयास करूंगा। स्टूडेंट्स, तो आज का जो क्लास है सर स्टूडेंट्स, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, because आज का मेरा जो टॉपिक है वो है खाते। खाते क्या होते हैं, Tally में खाते किसे कहते हैं, खातों के प्रकार and golden rule of account, खातों के जो रूल्स हैं, जिस रूल पर पूरा एंट्री सिस्टम, पूरा अकाउंटिंग डिपेंड करता है स्टूडेंट्स। आज मेरे टॉपिक में ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बिना हम कोई भी जनरल एंट्रीज नहीं कर सकते, हम अपना लेजर भी नहीं मेंटेन कर सकते, क्योंकि खाते जो होते हैं उसे ही Tally में लेजर कहते हैं। किसी व्यक्ति का अगर हमारा अकाउंट है, उसका जो खाता हम बना लेते हैं, फिर जितने भी लेन देन उसके खाते में होते हैं सब उसके अंतर्गत हम करते हैं। इसलिए खाता बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। डियर स्टूडेंट्स, आप अपना कॉपी और पेन लेकर के बैठ जाएं। अगर ना लिए हो तो कॉपी और पेन ले लीजिए, क्योंकि आज की क्लास बहुत ही खास है। अगर आज की क्लास को आप केयरफुली पढ़ रहे हैं तो आपको एंट्री सिस्टम के लिए जो रूल्स की आवश्यकता होती है वो आपको कंप्लीटली तैयार हो जाएगा और इसमें आपको कुछ रटना भी नहीं पड़ेगा। मैं इस तरीके से आप लोगों को बताऊंगा कि वो आसानी से आपके समझ में आ जाने वाला है। So student, मेरी इस क्लास को परमानेंटली प्राप्त करने के लिए, मेरे क्लास की जो वीडियो है जो मैं अपलोड करता हूं उसे आपको प्राप्त करने के लिए बस कुछ चीजें करनी है। मेरे इस चैनल को आपको लाइक करना है, मेरे वीडियोस को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और अपने फ्रेंड्स, अपने मित्रों के पास इसको आपको शेयर करना है, जिससे ये सुविधा जो फ्री Tally क्लास है ये ज्यादातर लोग प्राप्त कर पाए। और नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल को भी आप जरूर प्रेस करें। So dear students, let us start. आज का टॉपिक है अकाउंट, खाता। अकाउंट, अकाउंट क्या है? खाता। खाते को हम संक्षिप्त में समझेंगे students. Meaning of account, account है क्या? खाते का मतलब है स्टूडेंट्स, खाता किसी व्यक्ति विशेष, संपत्ति, वस्तु, माल, आय या व्यय, जो वित्तीय व्यवहारों को संक्षिप्त रूप में किसी बुक में व्यवस्थित किया जाता है, लिखा जाता है, उसे हम खाता कहते हैं। मतलब जो शीर्षक होता है उसे हम खाता कहते हैं। हम इस तरह से समझेंगे इसे। इसे रमेश का एक खाता है। किसी भी खाते में को व्यक्त करने के लिए, खाते को व्यक्त करने के लिए उसको पक्षों में लिखा जाता है। मैंने आप लोगों को बताया था डेबिट एंड क्रेडिट, दो पक्ष होते हैं, डेबिट एंड क्रेडिट। क्योंकि हम डबल अकाउंट अकाउंटिंग सिस्टम में वर्क कर रहे हैं और डबल अकाउंटिंग सिस्टम में दो पक्षों का होना जरूरी है, एक डेबिट पक्ष और एक क्रेडिट पक्ष। डेबिट पक्ष को हम लेफ्ट साइड में लिखते हैं। डेबिट को आप जानते हैं, जब हमें नाम पर प्रविष्टि करानी होती है तो उसे हम डेबिट कहते हैं। नाम पक्ष मतलब डेबिट, डेबिट को शॉर्ट में डी आर कहा जाता है। और जमा पक्ष मतलब क्रेडिट, क्रेडिट को शॉर्ट में सी आर कहा जाता है। किसी व्यक्ति के खाते के, के लेन देन को डेट वाइज क्रमानुसार लिखने के लिए हम डेबिट और क्रेडिट में व्यवस्थित कर सकते हैं। इसे हम डेट वाइज क्रमानुसार लिखते हैं, डेट वाइज लिखते हैं। डेट पर्टिकुलर एंड अमाउंट, मतलब यहां हम उसकी प्रविष्टि करते हैं। जब उसके हमें नाम पर प्रविष्टि करनी होगी तो हम डेबिट पक्ष में लिखेंगे और जब हमें उसके जमा पक्ष पर प्रविष्टि करनी होगी तो हम क्रेडिट पक्ष पर करते हैं। तो स्टूडेंट, शॉर्ट में आप अकाउंट समझ सकते हैं, खाते क्या होते हैं। एक बार देखें, खाता, account, meaning of account. Account से क्या आशय है कि किसी व्यक्ति विशेष, संपत्ति, वस्तु, माल, आय, व्यय ऐसे वित्तीय व्यवहारों की प्रविष्टि किसी बुक में लिखने के लिए में जो शीर्षक यूज करते हैं हम वही खाता होता है, और उस खाते को हम इस तरह से समझ सकते हैं, एक पक्ष डी आर और एक पक्ष सी आर। खाते में जो लेफ्ट साइड में प्रविष्टि होती है वो डेबिट होती है, खाते की राइट साइड में जो प्रविष्टि होती है वो क्रेडिट होती है। जब हमें उसके नाम पे चढ़ाना होगा तो हम डेबिट डी आर पे करते हैं और जमा पक्ष में चढ़ाना होता है तो क्रेडिट सी आर करते हैं। कहने का मतलब, जैसे हम रमेश को माल बेचते हैं तो रमेश को जब हम माल बेचेंगे, रमेश उधार माल ले जा रहा है तो Ramesh account D R to sales students, तो उसके नाम पर उसकी प्रविष्टि होगी Ramesh account D R, Ramesh debit हो जाएगा और हमारे यहां से जो संपत्ति बेच रहे हैं हम, जो माल जा रहा है टू सेल्स, उसे हम क्रेडिट कर देते हैं, तो डेबिट एंड क्रेडिट में चढ़ जाएगा। लेकिन जब वही रमेश हमारे द्वारा जो उधार माल वो ले गया है हमारे यहां से, उसका जब पेमेंट हमें करेगा, मतलब हमें हम उसको उसकी रिसिप्ट होगी हमारे यहाँ, वो पेमेंट देगा, हम उससे रिसीव करेंगे और वो रिसीव किया हुआ पेमेंट तब वो हमें दे रहा होता है और उसे हम क्रेडिट में चढ़ाते हैं। क्योंकि कोई भी पर्सनल अकाउंट, अभी हम रूल में आपको इसको समझाएंगे कि पर्सनल अकाउंट का क्या रूल होता है, रियल अकाउंट का क्या रूल होता है और नॉमिनल अकाउंट का क्या रूल होता है। उससे पहले हम classification ऑफ अकाउंट, जिसे हम Type of account कह सकते हैं, हम type account type of account को देखेंगे स्टूडेंट। तो आगे आप देखें type of account. Students, type of account, खाते का प्रकार। Student, there are two type of account. खाते जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं। सुन करके अक्सर आप लोग पढ़ते हैं तीन प्रकार के हैं, personal, real and nominal. But मैं थोड़ा सा इसको और डिस्क्राइब कर रहा हूं। खाते दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है student personal account, personal account and second है impersonal account. Account personal account है, इम्पर्सनल होते हैं। पर्सनल और इम्पर्सनल अकाउंट। पर्सनल को हम व्यक्तिगत खाता कहते हैं और इम्पर्सनल को हम अव्यक्तिगत खाता कहते हैं या अव्यक्तिक खाता कहते हैं। हालांकि इसे लोग इग्नोर कर जाते हैं अव्यक्तिक होने के नाते, क्योंकि इसका रोल विशेष नहीं पता चलता है। इसके अंतर्गत दो खाते आते हैं, एक है रियल और दूसरा है nominal. Real account and nominal account. Account real मतलब होता है वास्तविक, रियल अकाउंट मीन्स वास्तविक खाता, खाता और नॉमिनल होता है नाम मात्र खाता। स्टूडेंट्स, ये है इसका classification. अकाउंट दो प्रकार का होता है, personal account and impersonal account, व्यक्तिगत खाता एंड अवैयक्तिक खाता या फिर अव्यक्तिगत खाता। और अवैयक्तिक खाते के अंतर्गत दो खाते होते हैं जिसे हम रियल अकाउंट कहते हैं और नॉमिनल अकाउंट कहते हैं। देखा जाए तो classification में ये दोनों भाई भाई हो गए और ये इसके पुत्र हो गए, मतलब इन दोनों के, इन तीनों में, इसमें और इसमें चाचा भतीजा का संबंध है। बट लोग डायरेक्टली पढ़ते हैं अकाउंट तीन प्रकार का होता है, पर्सनल, रियल एंड नॉमिनल। हालांकि यूज में यही तीन आते हैं। तो हम थोड़ा सा सबके बारे में उसका इंट्रोडक्शन सुनेंगे, फिर हम अगले टॉपिक पे चलेंगे। स्टूडेंट्स, पर्सनल अकाउंट क्या है? पर्सनल अकाउंट किसी व्यक्ति, कंपनी, फर्म, ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित जो खाते होते हैं उसे हम व्यक्तिगत खाता या पर्सनल अकाउंट कहते हैं। पर्सनल अकाउंट जैसे हम इसका थोड़ा सा उदाहरण देखेंगे, जैसे Ramesh account, Sanjeev account, bank account etcetera. ये सब पर्सनल खाते होते हैं। कोई व्यक्ति है, कोई कंपनी है, कोई फर्म है, वो सब आपके पर्सनल अकाउंट कहे जाते हैं। कहने का मतलब वो खाते जो किसी व्यक्ति, कंपनी, संस्था इत्यादि से जुड़े होते हैं, इत्यादि के नाम से होते हैं, उसे हम पर्सनल अकाउंट कहते हैं, व्यक्तिगत खाता कहते हैं। अब स्टूडेंट्स हम आते हैं इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल जिसे हम अवैयक्तिक खाता कहते हैं, वो खाते जो पर्सनल नहीं होते हैं, वो खाते जो पर्सनल नहीं होते हैं उसे हम इम्पर्सनल अकाउंट कहते हैं। अर्थात अगर पर्सनल नहीं है तो फिर क्या है, इन खा, इस खाते का संबंध, इम्पर्सनल अकाउंट का संबंध किसी संपत्ति या आय व्यय से होता है। इसलिए इसके अंतर्गत दो खाते आते हैं, real and nominal. Real account मतलब वास्तविक खाता। वास्तविक खाते को हम संपत्ति खाता भी कह सकते हैं।
Because real account के अंतर्गत समस्त संपत्तियों का लेखा जोखा रखा जाता है। समस्त संपत्तियों का जो विवरण हम देते हैं वो हम रियल अकाउंट्स के थ्रू देते हैं। संपत्तियां एसेट्स, जिसे हम एसेट्स कहते हैं, एसेट दो प्रकार का होता है। मेन एसेट्स दो प्रकार की होती हैं, एक है आपका फिक्स्ड एसेट्स और एक है आपका current assets. Fixed assets means अचल संपत्ति एंड करंट एसेट्स चल संपत्ति। फिक्स्ड एसेट्स और करंट एसेट्स को हम इस तरह से समझेंगे स्टूडेंट्स, वह संपत्ति जिसके द्वारा हम व्यापार करते हैं, वह संपत्ति जिसके द्वारा हम व्यापार करते हैं उसे हम फिक्स्ड एसेट्स कहते हैं, जिसमें हमारी बिल्डिंग आ जाती है, मशीनरी आ जाता है, फर्नीचर आ जाता है, लैंड आ जाता है, एक्सेट्रा, बहुत सारी चीजें हैं। ये सब हमारे फिक्स्ड एसेट्स होते हैं, इसके द्वारा हम व्यापार करते हैं। बट स्टूडेंट, वह संपत्ति जिसका हम व्यापार करते हैं, जिसका कहने का मतलब जैसे कैश है, गुड्स है, ये सब आपके करंट एसेट्स में आ जाते हैं। और फिक्स्ड हो या फिर करंट एसेट्स हो, वो सब की एंट्री हम रियल अकाउंट के अंतर्गत करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखेंगे cash account, building account, furniture account, land account etcetera E T C, कुछ भी और बहुत सारे हैं। तो मैंने कुछ एग्जाम्पल आपको दिखाया खाते कैसे होते हैं रियल अकाउंट के, जैसे cash account, building account, furniture account, land account etcetera. तो ये है आपके रियल अकाउंट के एग्जाम्पल्स। अब हम आते हैं स्टूडेंट्स नॉमिनल अकाउंट पर। नॉमिनल अकाउंट मतलब नाम मात्र खाता। नाम मात्र का सेंस है, इसे हम आय व्यय खाता कहते हैं। आय और व्यय या फिर लाभ हानि का कर, जिसमें हम आय व्यय और लाभ हानि का विवरण करते हैं। अब ये दो चीजें हो गई, आय व्यय एंड लाभ हानि। सुनने में थोड़ा सा लगता है जैसे एक जैसा है, बट इन दोनों में आय व्यय और लाभ हानि में बड़ा अंतर है। आय वो होता है जब हम कोई भी संपत्ति, कोई भी वस्तु बेच करके हम प्राप्त करते हैं, जो हम बेचते हैं उसके बदले जो हमें आय होती है, जो हमें इनकम होती है, उसे हम आय कहते हैं।
व्यय वो होता है जब हम किसी सेवा को प्राप्त करके उसका सेवा के लिए जो हम सेवा प्राप्त कर रहे हैं उसके लिए जो हम एक्सपेंस करते हैं, जो खर्चा करते हैं, वो व्यय होता है स्टूडेंट्स। बट लाभ और हानि से थोड़ा सा हटके है, क्योंकि हुई हुई जो हम आय होती है, जो मेरी इनकम होती है, उसमें परचेजिंग कॉस्ट को हटाने के बाद जो प्रॉफिट होता है हमें उसे हम लाभ कहते हैं या प्रॉफिट कहते हैं। और लॉस क्या है? लॉस होता है जो सेवा हमने प्राप्त ही ना की हो, बिना सेवा प्राप्त किए ही उसका अमाउंट हमें दे देना पड़े। कहने का मतलब हमने जैसे कोई भी सामान खरीदा और उस सामान को हम यूज ना कर पाए और वो मेरा सामान खो जाए या गिर जाए, वो मेरा लॉस हो गया या चोरी हो गया, वो लॉस कहा जाएगा। व्यय और लॉस में यही हानि मतलब डिफरेंस है कि व्यय वो होता है जिस सेवा को हम प्राप्त करके उसका सेवा चार्ज देते हैं, उसे हम व्यय कहते हैं। लेकिन जो सेवा हमने प्राप्त ही ना की हो और उसका हमें चार्ज पे कर देना पड़े, वो हमारा लॉस होता है। और वो चीजें हम आय व्यय या लाभ हानि जो हम हैं वो नॉमिनल अकाउंट में लिखते हैं। जैसे इसके खाते होते हैं स्टूडेंट, यहाँ स्पेस थोड़ा सा कम है, जैसे सैलरी, सैलरी अकाउंट, सैलरी हम देते हैं किसी को, तो जब उससे हम सेवा लेते हैं, एक महीने वो मेरे यहाँ वर्क करता है एम्प्लॉय, फिर उसे हम उसके बदले वेतन देते हैं, सैलरी देते हैं, तो सेवा को प्राप्त किया गया तो मेरा व्यय है। जैसे interest, interest account, interest ब्याज, जैसे हमने किसी को माल बेचा और हमारे निर्धारित समय पर जो हमने उसको एक पीरियड दिया था पेमेंट करने का, उस पीरियड में वो पेमेंट हमें नहीं देता है, तब हम उससे ब्याज चार्ज करते हैं। या हमने बैंक से कोई लोन ले रखा है और बैंक को हमने समय पे पैसा नहीं दिया, या लोन ले रखा है, अगर हम मूलधन नहीं चुका पा रहे हैं तो उसका पर मंथ ब्याज हमें देना पड़ता है, जिसे हम बैंक चार्ज कहते हैं। स्टूडेंट्स, तो ये सारी चीजें आपके नॉमिनल अकाउंट में आती हैं। एक बार आप फिर से देखें, अकाउंट्स दो प्रकार के होते हैं, पर्सनल एंड इम्पर्सनल। इम्पर्सनल के अंतर्गत दो प्रकार के खाते होते हैं, real and nominal. Personal account वो खाता होता है जिसके अंतर्गत हम किसी व्यक्ति, कंपनी, संस्था इत्यादि का विवरण रखते हैं, इत्यादि का जो खाता होता है उसे हम पर्सनल अकाउंट कहते हैं। जैसे Ramesh account, Sanjeev account, bank account, ये सारे आपके पर्सनल अकाउंट कहे जाते हैं। Impersonal account, इम्पर्सनल अकाउंट वो खाता होता है जो किसी व्यक्ति से संबंधित ना होकर के जिसका संबंध संपत्ति या आय व्यय से हो, वो आपका अवैयक्तिक खाता या इम्पर्सनल अकाउंट कहा जाता है। इम्पर्सनल अकाउंट दो प्रकार के होते हैं, एक है स्टूडेंट्स रियल अकाउंट और एक है nominal account. Real account means वास्तविक खाता और नॉमिनल अकाउंट मीन्स नाम मात्र खाता या फिर आय व्यय खाता। रियल अकाउंट में हम समस्त संपत्तियों का लेखा जोखा रखते हैं। वो खाते जो किसी संपत्ति से संबंध जिनका होता है उसे हम रियल अकाउंट कहते हैं, चाहे वो संपत्ति चल संपत्ति हो चाहे वो अचल संपत्ति, कहने का मतलब चाहे वो फिक्स्ड एसेट्स हो चाहे वो करंट एसेट्स हो। इसमें कुछ एग्जांपल है, जैसे कैश अकाउंट है, बिल्डिंग अकाउंट है, फर्नीचर अकाउंट है। देखिए कैश आपका यहाँ पर करंट एसेट्स है, बट बिल्डिंग, फर्नीचर, लैंड ये सब आपके फिक्स्ड एसेट्स में आते हैं। स्टूडेंट्स अगला है नॉमिनल अकाउंट, नाम मात्र खाता, इसे आय व्यय खाता भी कहते हैं। इस खाते के अंतर्गत हम कंपनी में होने वाले समस्त आय और व्यय को हम इसमें लिखते हैं, जैसे salary, wages, electricity bill, interest, commission etcetera. ये सब आपके नॉमिनल अकाउंट के अंतर्गत आते हैं। स्टूडेंट्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये अगर आप ये चार्ट अगर आप ये डायग्राम अगर आप नोट कर लेते हैं तो अकाउंट्स में आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होती है। मैं आपको बुक और कॉपी और पेन लेने को बोलता हूं तो ये सब जैसे ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको नोट कर लेने होते हैं स्टूडेंट्स, ये बहुत ही जरूरी है। अगर ऐसे आप बना करके नोट कर लेंगे तो सारी चीजें इसमें आपको क्लियर हो जाएंगी। इसके बाद मेरा नेक्स्ट टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, golden rules of account. Friends golden rule of account, golden rule क्यों कहा गया इसे? Because ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये रूल्स आपको आ रहे हैं तो कंप्लीट जनरल एंट्रीज में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप जानते हैं account personal, real and nominal, और प्रत्येक अकाउंट के रूल्स हैं, क्योंकि इन्हीं तीनों अकाउंट पर डिपेंड करता है कंप्लीट एंट्री सिस्टम। तीन अकाउंट से हैं कैसे, इसको आप समझें। जैसे कोई व्यापार है, कोई बिजनेस है, उसमें इन्हीं तीन पर पूरा एंट्री सिस्टम डिपेंड कैसे कर सकता है, मैं बताता हूं आप लोगों को। जैसे कोई व्यापार है, व्यापार में फर्स्ट कोई एक पाने वाला और एक देने वाला, जो पाने वाला और देने वाला होगा वो पर्सनल अकाउंट होगा, और वह पर्सनल अकाउंट क्या पा रहा है और क्या दे रहा है, कहने का मतलब आदान प्रदान किसका हो रहा है, और जिस चीज का आदान प्रदान हो रहा होगा वो रियल होगा, संपत्ति होगी।
और आदान प्रदान होने के बाद क्या होगा, किसी का आय हुआ होगा और किसी का व्यय हुआ होगा। जो सेल करने बैठा हुआ है उसका आय होगा और जो परचेज करने आया है वो वस्तु खरीद रहा है क्योंकि उसे उसकी आवश्यकता है और वो अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए व्यय कर रहा है। तो व्यापार में पाने वाला देने वाला पर्सनल अकाउंट हो गया, क्या पाया और क्या दिया वो आपका रियल हो गया। और जब लेन देन हुआ तो किसी का आय हुआ किसी का, इन तीनों के, और आय व्यय होने पर लाभ और हानि उसमें छिपा हुआ है, क्योंकि जिसकी आय हुई वो परचेजिंग कॉस्ट को हटा करके कुछ ना कुछ उसमें उसको आय लाभ हुआ होगा। बट हम आय व्यय तक ही समझते हैं, बट नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। कहने का मतलब कंप्लीट व्यापार अकाउंट्स पर ही डिपेंड करता है, पाने वाला देने वाला, क्या पाया क्या दिया, संपत्ति का जो आदान प्रदान हुआ और आदान प्रदान करने के बाद जो अगला हुआ नॉमिनल अकाउंट, किसी का आय हुआ और किसी का व्यय हुआ, इसी में कंप्लीट बिजनेस बना हुआ है। सारे अकाउंट्स का कंप्लीट अकाउंट्स की जो एंट्रीज होती हैं वो इन्हीं तीन अकाउंट्स पर डिपेंड करती हैं। इनके बाद और कोई ऐसा एंट्री नहीं बचता है जिसमें इन तीनों का यूज ना हो। इन तीनों में से कोई जरूरी नहीं है कि एंट्री में सारे का यूज हो जाएगा, बट मैक्सिमम दो अकाउंट का यूज एक एंट्री में होता है। क्योंकि आप जानते हैं कि डबल एंट्री सिस्टम यूज हो रहा है। डबल एंट्री सिस्टम में दो पक्ष होते हैं, एक पक्ष पाने वाला और एक पक्ष देने वाला। तो हम अब रूल को समझते हैं स्टूडेंट्स। फर्स्ट रूल है rule of personal account. Personal account का रूल है, पर्सनल अकाउंट का रूल क्या है? Debit the receiver. Debit the receiver. Receiver होता है पाने वाला, पाने वाला डेबिट होता है। पर्सनल अकाउंट में पाने वाला डेबिट होता है। हम ऐसे कह सकते हैं पाने वाला या धन पाने वाला व्यक्ति ऋणी या डी आर होता है। ऋणी हमने यहां क्यों लिखा, हमने आपको पहले ही पीछे वाले सेक्शन में बता दिया है, पिछली क्लास में आपको बता दिया है कि डेबिट को हम नामे, ऋणी, डी आर और बाई से, इन इसका संबोधन इन चार वर्ड में से किसी से भी हो सकता है। और क्रेडिट में सी आर, टू, धनी और जमा। तो इस तरह से आप समझेंगे पर्सनल अकाउंट का जो रूल है डेबिट the receiver, का मतलब पाने वाला व्यक्ति ऋणी डी आर होता है।
credit the giver. एक चीज का विशेष ध्यान देना होता है स्टूडेंट्स, ये रूल जब हम कोई भी जनरल एंट्री करते हैं तो उसमें हम ये समझें, एंट्री को हम प्रेजेंट देखते हुए करते हैं, तुरंत क्या है, प्रेजेंट में क्या है, प्रेजेंट को ही देख करके एंट्री करते हैं, है ना। तो पर्सनल अकाउंट हो गया debit the receiver and credit the giver. धन पाने वाला व्यक्ति ऋणी या डी आर और देने धन देने वाला व्यक्ति धनी या सी आर। इसको हम व्यक्ति इसलिए मैंने इसमें लगा दिया क्योंकि पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट एक व्यक्तिगत खाता होता है। तो हम समझे पाने वाला व्यक्ति डी आर और देने वाला व्यक्ति सी आर। एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं, हम इतनी बार इसको रिपीट कर दे रहे हैं, इस तरह से बता रहे हैं कि आपको रटना ना पड़े, आपको ये चीज याद हो जाए, क्लास को देखते ही क्लास में ही आपको ये याद हो जाए। Personal rule of personal account, debit the receiver and credit the giver. पाने वाला व्यक्ति डी आर और देने वाला व्यक्ति सी आर। हम नेक्स्ट रूल पे आते हैं students, rule of real account, मतलब वास्तविक खाते का रूल, वास्तविक खाते का नियम। Debit what comes in, debit what comes debit what comes in. Real account एक संपत्ति खाता है, इसलिए जो संपत्ति व्यापार में आए, जो संपत्ति व्यापार में आ रही होगी या जो संपत्ति व्यापार में आए उसे डी आर करते हैं रियल अकाउंट के रूल के तहत। Credit what goes out, credit what goes out, जो संपत्ति व्यापार से जाए। बहुत लोग कंफ्यूजन में पढ़ लेते हैं, जो संपत्ति व्यापार में आए और जो संपत्ति व्यापार में जाए, व्यापार में जाए नहीं, व्यापार से जाए। डेबिट what comes in, जो संपत्ति व्यापार में आए उसे D R, and credit what goes out, जो संपत्ति व्यापार से जाए उसे हम सी आर करते हैं। स्टूडेंट्स एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूं, रियल अकाउंट का rule, debit what comes in and credit what goes out. जो हिंदी में समझ सकते हैं हिंदी में समझ लें, जो इंग्लिश में समझ सकते हैं वो इंग्लिश में समझ लें। वैसे मैं बहुत ही सरल भाषा में बताता हूं, यदि आप लोगों को कोई भी समस्या होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे बता सकते हैं, मैं उसको सॉल्व करने का पूरा प्रयास करूंगा स्टूडेंट्स। बट कोई भी if but नहीं होना चाहिए दिमाग में, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, तभी आप एक अच्छे अकाउंटेंट बन पाएंगे। और मेरा यही प्रयास है अगर आप मेरे सारे वीडियोस को देखेंगे, स्टार्टिंग टू एंडिंग सारे क्लासेस को आप लेंगे, तो आपको एक बेहतर अकाउंटेंट होने से कोई रोक नहीं सकता। Debit what comes in and credit what goes out. जो संपत्ति व्यापार में आए उसे डी आर, जो संपत्ति व्यापार में व्यापार से जाए उसे हम सी आर करते हैं। हम नेक्स्ट पे आते हैं students, rule of nominal account. Nominal account के नियम ये क्या है? Debit all expenses and losses. आप जानते हैं कि नॉमिनल अकाउंट एक नाम मात्र खाता है, इसे हम आय व्यय खाता भी कहते हैं। Debit all expenses and losses, सीधा सा फंडा है कि जो व्यय और हानियां हो उसे हम डेबिट कर देते हैं और जो आय और लाभ होते हैं उसे हम क्रेडिट कर देते हैं। देखेंगे आप, debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. Gain means होता है लाभ या प्रॉफिट या बढ़ोतरी। Debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. कहने का मतलब है समस्त व्यय एवं हानियों को, debit all expenses and losses का हिंदी क्या होगा? समस्त व्यय एवं हानियों को हम डी आर डेबिट करेंगे। Credit all income and gains, समस्त आय एवं लाभ को हम सी आर और क्रेडिट करेंगे। स्टूडेंट्स एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगा, rule of nominal account, debit all expenses and losses, समस्त व्यय एवं हानियों को डी आर करते हैं, credit all incomes and gains, समस्त आय एवं लाभ को धनीय सी आर करते हैं। स्टूडेंट्स तो ये है गोल्डन रूल्स। ये रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको समझ लेना है, इसको आपको याद कर लेना है, बट रटना नहीं है। मैं अपनी क्लासेस में बताता हूं, इसे रटना नहीं है, इसको समझना है, क्योंकि कोई भी जनरल एंट्री होगी तो उसमें आपको ही ये तय करना होगा कि इसमें हम कौन सा रूल फॉलो करेंगे। मैंने एक चीज आपको बताया कि कभी भी जनरल एंट्रीज आप कर रहे हो तो आप प्रेजेंट देखिए एंट्री कह क्या रहा है, ठीक है। बस वैसे हम जनरल एंट्रीज आपको डीपली बताएंगे, उसको जब हम पढ़ाएंगे तो उसके हम सारे रूल रेगुलेशंस को, रूल को कैसे फॉलो करते हैं वो सारी चीजें हम बताएंगे स्टूडेंट्स। तो ये है आपका गोल्डन रूल्स, जो कि जनरल एंट्रीज में या अकाउंटिंग करने में आपको बहुत ही काम आने वाला है। मेरा प्रयास यही है कि आप लोग अच्छे से पढ़ें, कोरोना वायरस इस महामारी के चलते हुए आप सेफ रहें, घर पर रहें और घर पर रहते हुए भी आप पढ़ाई करें और एक अच्छी क्लास करें आप, जिससे आप भविष्य में एक अच्छा अकाउंटेंट बन के उभरें। डियर स्टूडेंट्स, ये चीजें आपको विशेष ध्यान देनी होती है कि किसी भी कंपनी में जब हम जाते हैं इंटरव्यू वगैरह में हमसे यही सारी चीजें पूछी जाती है, एंट्रीज पूछ ली जाती है, बट एंट्रीज आपको तब आएंगी जब आपको ये रूल्स आएंगे। तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, इसको नोट डाउन कर लें, कर सकते हैं, इसको कर लें आप नोट डाउन, because ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज का क्लास का मेरा जो टॉपिक था वो खत्म हो रहा है स्टूडेंट्स। हमारा यही प्रयास है कि आप लोग सेफ रहें और अच्छे से पढ़ें। और एक बार मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ये क्लास की सुविधा और लोगों को मिल पावे, इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें स्टूडेंट्स, because इसका कोई भी फी कॉस्ट नहीं है, इस क्लास का फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जितने लोग भी इस क्लास को पढ़ सकते हैं उनको आप इसका, जो इच्छुक स्टूडेंट्स हैं उनको आप शेयर कर दें, लिंक शेयर कर दें, और वो उसको अगर सब्सक्राइब कर लेते हैं, नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर देते हैं, तो आराम से हमारे सारे वीडियो का वीडियो प्राप्त कर पाएंगे। और जो पुरानी वीडियो, जैसे जैसे हमारी वीडियो, मैं नेक्स्ट क्लास का वीडियो बनाता हूं, पुरानी वीडियोस, पुराने क्लास का डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक डाल देते हैं स्टूडेंट्स, जिससे कोई भी वीडियो आप मेरा ओपन कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में जाकर के उसके लिंक को वहां से आप ओपन कर सकते हैं और सारी क्लासेस को आप पढ़ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही students, that's all, thank you.